Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज देखेंगे ये मैंने पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाई है, जिसमें मैंने चोली अटैच नहीं किया है। आप चाहें तो चोली अटैच कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसमें जीरो नंबर की लेस यूज़ किया है, ये ग्रीन कलर की, ये मैंने मल्टी कलर की लेस यूज़ की है। आप चाहें तो ग्रीन कलर की ही लेस यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें अगर मल्टी कलर यूज़ करते हैं तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन आता है। और यहाँ पर देखिए मैंने बहुत ही छोटे वाले स्टोन लगाए हैं यहाँ पर गोल्डन कलर के। आप अगर इसको ही और ज़्यादा हैवी लुक देना पसंद करती हैं तो आप इसमें बड़े स्टोन या फिर जरकन वाला जो मैंने चोली पर बटन लगाया है, आप इसको भी लगा सकती हैं। बहुत ही इजी तरीके से ये ड्रेस बन जाती है, बहुत ही कम मटेरियल में। मैंने इसे एक सिर्फ कॉटन के फैब्रिक से बनाया है। और यहाँ पर ही भी मैंने देखिए इस तरीके से बहुत ही प्यारा सा, आप चाहें तो सेम स्टोन आप सारे इस पर ट्रायंगल्स पर लगा सकती हैं। अगर मैं इसके डायामीटर की बात करूँ तो ये पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए दस इंच के डायामीटर पर है। जब मैंने डायामीटर कट करा था तो पौने नौ इंच का डायामीटर कट किया था और ये जो डायामीटर है ये मेरा डेढ़ इंच का डायामीटर है। तो इस चीज़ का आपने बहुत अच्छे से ध्यान रखना जब भी डायामीटर कट करें। देखिए मैं बैक साइड से भी अभी आपको दिखाती हूँ। तो जब भी डायामीटर कट करें अपनी ड्रेस के अकॉर्डिंग कट करें। अगर आपने बाहर की तरफ कुछ लेस या कुछ निकालना है तो उसी के अकॉर्डिंग आप अपने डायामीटर को कट करें। तो बहुत ही ईजी ये ड्रेस बन जाती है। अगर आप बिगनर हैं तो भी इस ड्रेस को आप बना पाएंगे, वो भी बहुत ही कम चीज़ों के साथ। तो आप भी बना के अपने लड्डू गोपाल जी को ये ड्रेस ज़रूर पहनाएं। तो चलिए देखते हैं मैंने इसको कैसे बनाया है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर बुकरम का पीस लिया हुआ है। ये पौने नौ इंच इसकी चौड़ाई है और पौने नौ इंच ही इसकी लंबाई है। इसको हम फोर फोल्ड करेंगे इस तरीके से। देखिए पहले हमने डबल फोल्ड किया, अगेन उसको डबल फोल्ड कर लिया, तो ये हमारा फोर फोल्ड हो गया है। और इसको आराम से आप इस तरीके से फोर फोल्ड में कर लें। और यहाँ पर मेरी ये सिंपल वाली बुकरम है, अगर आप पेस्टिंग बुकरम ले रहे हैं तो पेस्टिंग बुकरम भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमने क्या करना है, सवा चार इंच पर इस तरीके से मार्किंग करनी है। तो पूरे घेरे पर हम सवा सवा चार इंच पर मार्किंग करके इस घेरे को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अगर हम देखते हैं तो four point two quarter inch इसकी लंबाई हमने यहाँ पर रख ली है। देखिए इस तरीके से। और अगेन हम सभी डॉट्स को इस तरीके से राउंड में मिला देंगे। इसके बाद हम इस सर्कल को कर लेंगे कट यहाँ से। ये लीजिए हमारा सर्कल कट हो गया है। अब हमने घेरा कट करना है। घेरा कट करने के लिए देखिए हमने पाँच नंबर के लड्डू गोपाल जी के लिए बना रहे हैं तो पौना इंच ले रहे हैं, एक इंच से टू क्वार्टर इंच कम है यहाँ पर ये। इसी तरीके से आपने लेना है, वरना एक इंच का लेंगे तो एक इंच का घेरा बहुत बड़ा हो जाएगा। तो इसको भी देखिए बिल्कुल इक्वल आपने लगाना है इस तरीके से। अब इसको भी हमने ऐसे ऊपर की तरफ राउंड किया था, ऐसे ही हम इसको भी राउंड यहाँ पर कर लेंगे। तो देखिए ये भी मेरा राउंड हो गया है। अब इसके बाद मैं इसको भी कट कर लूँगी।
ये लीजिए, तो यहाँ पर मेरा सर्कल जो है वो कट हो गया है इस तरीके से। अब हम अब लेंगे अपने कॉटन का फैब्रिक, जिस फैब्रिक पर हमने इसको स्टिच करना है। और यहाँ से देखिए मैंने डबल फोल्ड करके जहाँ से एक क्रीज बनी हुई थी वहाँ से मैंने इसको कट कर दिया है। तो आपने अगर आपकी पेस्टिंग वाली यहाँ पर बुकरम है तो आप उसको प्रेस से पेस्ट कर सकती हैं, लेकिन मेरी पेस्टिंग वाली नहीं है तो मैं यहाँ पर इस तरीके से देखिए ये जो कॉटन का फैब्रिक है वो डबल लेयर में रखा हुआ है। मैं इसको इस तरीके से हम कट कर लेंगे और एक पेपर हम इसके नीचे, एक जो फैब्रिक है हम नीचे रखेंगे और बीच में अपनी बुकरम को रखेंगे और देन उसके ऊपर रखेंगे। अब आपने ध्यान रखना है बिल्कुल बुकरम पर चढ़ाते हुए आपने सिलाई कंप्लीट करनी है। यहाँ पर देखिए पहले हम पूरे सर्कल पर करेंगे सिलाई इस तरीके से। अगर आप इस जगह पर सिल्क का फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं तो आप एक दो ऑल पिन लगाकर सेट कर लें, या फिर ध्यान रखें कि आप पेस्टिंग बुकरम लें। तो इस तरीके से जो सर्कल है हमारा हम उस पर भी चलाएंगे और हम सीधा निकाल देंगे। तो देखिए हमारे प्रॉपर यहाँ पर बुकरम को हमने कवर कर दिया है। एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से हम काट देंगे, अलग कर देंगे काट के इस तरीके से। तो पहले हम सर्कल कट करेंगे, बहुत ध्यान से करना है, आपकी जो सिलाई है वो नहीं कटनी चाहिए इस तरीके से। और देखिए यहाँ पर हमने दोनों तरफ सिलाई लगाई है बुकरम पर, तो बिल्कुल बीचों बीच से आपने कट करना है। और इसके बाद देखिए हम अंदर के सर्कल को भी कट कर देंगे। कॉटन का फैब्रिक है और ग्रीन फैब्रिक है तो आपको जो बुकरम है वो ईजिली यहाँ पर विजिबल हो जाएगी। ये लीजिए, तो आपका हमारा जो डायामीटर है इसका वो तैयार है। अब हम इसके लिए पट्टियाँ बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये एक चौकोर पीस लिया है जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों ही ढाई ढाई इंच है इस तरीके से। अब हमने इस तरीके से बहुत सारी अपनी स्ट्रिप कट करके रखी हैं और उनको फोल्ड करके हमने प्रेस कर लिया है। प्रेस करने से ये स्टिच करने में थोड़ा सा आपको हेल्पफुल रह सकती हैं। अब क्या करना है, देखिए इस तरीके से एक खुली हुई साइड में हम इस तरीके से अपनी पट्टी को एक दूसरे में अटैच करेंगे ताकि जब हम इसको ड्रेस पे अटैच करें तो कोई प्रॉब्लम ना हो। तो देखिए इस तरीके से हमने देखिए इसको खोलेंगे और इसके बीच में इस तरीके से रखेंगे। और जब भी आप बीच में रखें तो ध्यान रखें कि आपकी बंद वाली साइड होनी चाहिए, क्योंकि दूसरी पट्टी को लगाने के लिए भी हमें खुली हुई साइड यहाँ पर चाहिए होती है। इस तरीके से जो आपके ट्रायंगल्स हैं वो एक दूसरे से बिल्कुल पास-पास लगेंगे। आपको जब आप स्टिच करोगे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। आप चाहें तो डायरेक्ट इस तरीके से अपने घेरे पर भी आप स्टिच कर सकते हैं। तो मैं पूरी स्ट्रिप को बना के रेडी करती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर जितनी भी बड़ी स्ट्रिप मुझे बनानी थी मैंने बना ली है। मैंने इसमें थ्री लेयर लगाई हुई हैं ये ट्रायंगल्स की। आप चाहें तो पूरी ड्रेस भी ट्रायंगल्स की बना सकती हैं इस तरीके से। अब इस स्टेज पर आपको लगता है कि फैब्रिक आपका कहीं निकला हुआ है तो आप कट कर सकते हैं, बेसिकली उसकी आपको रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। अब देखिए हम इसको इस तरीके से लगाना स्टार्ट करेंगे।
तो बिल्कुल आपने कॉर्नर पर लगाना है इसको, जहाँ पर आपने अपनी बुकरम को स्टिच किया है इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए हमने पहले ही इसको पूरी स्ट्रिप को बनाकर रेडी किया है, तो हमें यहाँ पर स्टिच करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। अगर आप पहले से स्टिच को, इसको स्ट्रिप को नहीं बनाते हैं तो आपको इस जगह पर प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखिए मेरा एक राउंड कंप्लीट हो गया है। अब दूसरा हम राउंड कुछ इस तरीके से लगाएंगे, थोड़ी सी हम पट्टी को बाहर छोड़ देंगे, बाद में हम इसको कट कर देंगे, ठीक है। तो आपने इसी तरीके से घेरे पर लगानी है, बिल्कुल राउंड ही घेरा रखना है, ऐसा नहीं है कि पट्टी के साथ आप घेरे को कहीं से ज़्यादा कवर करें और कहीं से कम। और यहाँ पर अगर आपको लगता है कि आपको सर्कल बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है स्ट्रिप से, तो आप यहाँ पर बहुत हल्की सी चुन्नट भी डाल सकती हैं साथ के साथ ही। तो यहाँ पर देखिए मैंने तीन लेयर जो है वो लगाकर कंप्लीट किए हैं। अब यहाँ पर मैं ये जीरो नंबर की ग्रीन कलर की लेस ही यूज़ करूँगी। सबसे पहले हम एक एक इंच पर देखिए इस तरीके से मार्किंग करेंगे अपने घेरे में, इस तरीके से। अगर आप यहाँ पर नेट की ड्रेस बना रही हैं तो पहले घेरे पर आप नेट का यूज़ कर लें और इसके बाद देखिए इस तरीके से लंबाई में सभी निशान पर हम यहाँ पर लेस अटैच करके दिखाते हैं पहले। तो यहाँ पर देखिए लेस मेरी अटैच हो गई है। अब ये मैंने मल्टी कलर की लेस ली है, कि थोड़ी सी हमने, आप चाहें तो सेम लेस भी ले सकते हैं, थोड़ी सी चौड़ाई में होनी चाहिए, ये आधा इंच की लेस है, क्योंकि इससे हमें अपने फैब्रिक का एजेस भी कवर करने हैं और अपनी लेस के भी एजेस कवर करने हैं। तो इस तरीके से ये बहुत ही स्टिच वाली लेस है, जिससे कि राउंड में बहुत अच्छे से घूम जाती हैं। और अगर आपकी लेस ऐसी है जिसमें राउंड में नहीं घूमती है तो कमेंट करना, मैं बिल्कुल स्ट्रेट लेस को भी राउंड में घुमाकर आपको दिखाऊंगी। बस एक छोटी सी ट्रिक के साथ आप उसको भी लगा सकते हैं अपने घेरे पर। तो देखिए पहले हमने एक सिलाई लगाई है। इस स्टेज पर जब भी हम लेस लगाते हैं सिलाई को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये सिलाई लग गई है। अब इसके बाद मैं अपने लेस को यहाँ से कट कर दूँगी। अब दूसरी सिलाई हम बहुत ईजिली लगा लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना है। बिल्कुल दूसरी सिलाई भी आपने इस तरीके से कंप्लीट करनी है। तो यहाँ पर देखिए मेरी लेस लग के कंप्लीट हो गई है। अब इसके जो कॉर्नर हैं हम इसको टिश्यू रिबन की हेल्प से कवर करेंगे। तो ये टिश्यू रिबन है, तो यहाँ से देखिए थोड़ा सा इस स्ट्रिप को हम कट कर लेंगे, इधर से लगाएंगे इसको, और पहले हम यहाँ से अपने इसको कवर कर देंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से रखने से टिश्यू रिबन से बहुत ही ईजिली ये कवर हो जाता है यहाँ पे। अब यहाँ से ही हम इसको कट कर लेंगे।
और टिश्यू रिबन वॉश होने से भी ख़राब नहीं होता है। अब इधर के एजेस भी हम यहाँ से कवर कर लेंगे और आज मैं टिश्यू रिबन के साथ ही इसके कमर का भी कंप्लीट करूँगी घेरा। देखिए इस तरीके से पहले हम इसके ये वाला कॉर्नर भी कंप्लीट कर देंगे। अब इस स्टेज पर आप चाहें तो ऊपर की तरफ से अपनी इस ड्रेस को हल्का सा यहाँ पर जॉइंट कर सकती हैं, क्योंकि पहनाने के लिए हमारा पूरा कवर रहेगा। मैं इसको ओपन ही रखूँगी इस तरीके से। तो अब हम अपना टिश्यू रिबन लेंगे और करीबन इसको देखिए इसी तरीके से हाफ फोल्ड करके इतनी सिलाई लगाएंगे जितनी हम बांधने के लिए अलग से टिश्यू रिबन रखना चाहते हैं। इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे। तो देखिए इतना बहुत है हमारे लिए, थोड़ा सा और हम यहाँ सिल लेते हैं बस। अब इसके बाद हम अपने घेरे को रखेंगे देखिए इस तरीके से। अब इसको आपने बहुत थोड़ा थोड़ा करके सिलना है क्योंकि टिश्यू रिबन थोड़ा हार्ड होता है, लेकिन ये मूव अच्छे से हो जाएगा, आपके पूरे घेरे को कवर कर लेगा अच्छे से। आपने बस थोड़ा थोड़ा ही इसको सिलना है इस तरीके से। देखिए मेरा ये कंप्लीट हो गया है। अब जितनी स्ट्रिप हमने स्टार्टिंग में सिली थी उतनी ही स्ट्रिप यहाँ पर सिल के टिश्यू रिबन को कट करके हम अलग कर लेंगे। ये लीजिए, अब एक बराबर हम टिश्यू रिबन को कट कर देंगे। ये मेरा बन गया है घेरा। अब हम इसकी चोली बनाएंगे। आज मैं चोली इसमें अटैच नहीं कर रही हूँ, अलग से चोली बनाऊंगी। देखिए ये मेरी ड्रेस बन गई है। अब हम इसकी चोली बनाते हैं। तो चोली के लिए मैंने ये स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई है एक इंच और लंबाई है इसकी ये देखिए सवा नौ इंच, सवा नौ इंच की हमने इसकी लंबाई ली है। अब जो हमने जीरो नंबर की लेस यहाँ पर लगाई थी उसी लेस को हम थोड़ा सा यहाँ पर छोड़ते हुए, मतलब बीच से थोड़ा सा अलग से हम इस लेस को लगाएंगे क्योंकि हमें इसकी डबल लेयर लगानी है इस तरीके से। और जिधर की तरफ हमारा फैब्रिक हमने छोड़ा था उधर की तरफ ही हम एक और बार लगा देंगे। आप चाहें तो इस जगह पर मल्टी कलर की लेस भी यूज कर सकते हैं क्योंकि मल्टी कलर की लेस आपकी चौड़ाई में प्रॉपर है। तो मैंने इस तरीके से ये लेस लगा ली है। अब इसके बाद देखिए इसके जो थ्रेड हैं हम उसको कट करेंगे। कट करने के बाद बीचों बीच से हम इसको कट कर लेंगे। तो ये मेरी चोली का शेप आ गया है। इसको तराव पर रखते हुए करीबन एक से सवा इंच पर आपने बैक स्टिच करते हुए सिलाई कंप्लीट करनी है। ये लीजिए मेरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब इसको आप चाहें तो चोली में, ड्रेस में ही अटैच कर सकती हैं, बट मैं अलग से देखिए इस तरीके से मैंने डोरी ली है और डोरी को इस तरीके से फोल्ड करते हुए मैं इसके साथ ही से स्टिच कर दूंगी यहाँ पर। इस तरीके से आप अलग से डोरी पहना सकते हो क्योंकि इस ड्रेस में थोड़ा सा हैवी लुक आएगा। मैंने ये बनाने की कोशिश किया है कि आप फेस्टिवल पर भी पहना सकती हैं और घर की, घर में ही अगर आपके पास इस तरीके की चीज़ें हैं तो आप उनसे ही हैवी ड्रेस लुक क्रिएट कर सकती हैं। तो देखिए इधर से भी स्टिच हो गई, मैं इधर के कॉर्नर को भी अच्छे से स्टिच कर दूंगी।
तो ये देखिए मेरी यहाँ पर ड्रेस बनके तैयार है। अब हमारा ये जो वर्क है वो रह गया है स्टोन का, तो वो मैं करके दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए अब चोली पर एक मैं बटन लगाऊंगी, यहाँ पर स्टोन बटन यहाँ पर। और देखिए ये कॉर्नर पर मैं बिल्कुल जीरो एम एम का स्टोन यहाँ पर यूज़ करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए मैंने सभी कॉर्नर पर लीव्स पर मैंने जीरो एम एम के यहाँ पर स्टोन यूज़ करे हैं। यहाँ पर जरकन बटन यूज़ किया है। आप चाहें तो और भी बड़ा हैवी लुक दे सकती हैं इसको। Thanks for watching. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।